शांति सी है बिल्कुल, बहुत ज़बरदस्त तरीके की शांति है और इसीलिए हमने ये गाड़ी चुनी है जिसके अंदर हमने सोने का पूरा सिस्टम बनाया है। आप कहेंगे कि इस गाड़ी के अंदर ये सिस्टम बनाने की ज़रूरत क्या थी, तो सिस्टम इसलिए है कि ये एक ऐसी गाड़ी है जो कहीं भी कभी भी किसी भी समय किधर भी जा सकती है। <laughs> मतलब इसके अंदर कॉम्प्लिकेशंस बहुत ज़्यादा कम हैं, तो इसीलिए तो ये कहीं भी जा सकती है। अब इसको चल पहले तो चारों तरफ से देख लेते हैं। गाड़ी बहुत ही ज़बरदस्त है और जब मैंने इसे सोचा कि क्यों ना हम इसको house on wheels के लिए तैयार करें तो मुझे लगा इससे अच्छी गाड़ी नहीं हो सकती है। उसका रीज़न है, पहले हम बाहर से देख लेते हैं। इसमें यहाँ से लेके इधर से लेके कम से कम यहाँ तक की लेंथ मिलती है और वो मेज़रमेंट और पुराने वीडियो आप देख सकते हो, उस मेज़रमेंट में अराउंड पाँच फीट से ज़्यादा की कम से कम इसके अंदर हाइट लेंथ मतलब मिलती है। उस लेंथ में आप आराम से सो सकते हो और अगर वर्टिकली आप जिगजैग करके सोओगे तो एज़ पर मैथमेटिक्स आप छः फीट के बंदे आराम से इसके अंदर आ सकते हो। तो पाँच बाय चार का तो हमने ये फ्रेम इसके अंदर लगा दिया है। दूसरी सबसे बड़ी चीज़ कि इसके अंदर ना ये जो कैनोपी लगी है, ये कैनोपी का सिस्टम इतना अच्छा है कि आप पाँच या दस मिनट के अंदर इस कैनोपी को उतार सकते हो, इसको वापस से लगा सकते हो और इस घने जंगल में जो gurgaon के अंदर ही है और ऐसे किसी भी जगह पे आप जाओगे जहां आपको नज़ारे लेने हो तो तुरंत दो मिनट के अंदर आप इसको एज ए टेंट बना सकते हो और ये चलता फिरता टेंट है आपका। तो ये तो हो गया दूसरी चीज़ क्यों मैंने इस जिप्सी को चुना। तीसरी चीज़ आपको पता ही है, वैसे मैंने अभी इसमें फ्री व्हील हब भी लगाया हुआ है, लेकिन four wheel drive गाड़ी के अंदर ये कहीं भी किसी भी मौसम में किधर भी जा सकती है। तो इसलिए मैंने इसमें ये गाड़ी की चॉइस करी है कि हाँ डेफिनेटली अगर हम बाकी गाड़ी भी ले सकते हैं लेकिन वो इतनी एक्सपेंसिव हो जाती हैं। four wheel drive के अंदर आप या तो थार लोगे, उसके अंदर फिर इतनी लेंथ नहीं मिलती कि वहाँ एक बेड आ सके, या फिर आप जी वैगन लोगे वो पैंसठ सत्तर लाख की तो वैसे ही मिलती है, फिर वो फाइव सीटर गाड़ी है और उसके पीछे डिग्गी भी है। इतनी एक्सपेंसिव गाड़ी, वैन, एस यू वीज़ नॉर्मल आप लो लेते हो ना, तो उसमें ये प्रिविलेज आपको नहीं मिलेगी। कम कीमत में किफ़ायती गाड़ी कहीं भी जाने के लिए, चाहे सर्दी हो चाहे बहुत ज़्यादा गर्मी हो, उन सब जगह पे जाने के लिए इससे अच्छी गाड़ी नहीं है। अब हमने क्या-क्या किया है उसको भी हम ध्यान से देखते हैं। तो ये है हमारा, अभी मैं जिम से आ रहा हूँ तो मैंने सोचा यहीं पे अपना ठिकाना बना लें। तो ये है हमारा चलता फिरता घर, देख रहे हो, है कि नहीं ज़बरदस्त? एक बंदा तो आराम से इसके अंदर सो सकता है। मैं थोड़ा लेट के भी दिखाऊंगा इसको। और देखो अपनी चॉइस है, जिप्सी एक ऐसी चीज़ है जिसमें आपकी जो चॉइस हो आप उसमें वो काम कर सकते हो। आपको ये नहीं है कि भैया मुझे ये चाहिए तो आपने ऐसा क्यों करा लिया, भैया आपको पसंद है तो आप करा लो, आपको पसंद नहीं है तो मत कराओ, आपकी इच्छा है। तो अब एक एक करके हम दिखाते हैं कि हमने इसमें सबसे पहले किया क्या है। तो सबसे पहले हमने जो किया है वो किया है इसके अंदर सबसे ज़रूरी काम, ये कैनोपी लगाई है। जो अगर आप पुराने वीडियो आप देखोगे तो ये वाली कैनोपी हमारे इस गाड़ी के अंदर नहीं थी। एक महीना पहले पुराने वीडियो देखिए तो उसमें मैंने रियर सीट लगाई हुई थी और ये गाड़ी बिल्कुल ओपन थी। अब उसमें नुकसान होता था कि बारिश का पानी भी अंदर जाता था, कीचड़ मिट्टी बन के पूरा ऐसे गंद फैल जाता था और जंग लगने का डर था। तो सबसे पहले तो मैंने ये कराया कि ये ये चेंज हो जाते हैं। आपका ये लोगों को लगता होगा कि नया ही पर्दा मंगवाना है, लेकिन आप थोड़ी सी मेहनत करोगे कहीं भी अपने शहर में तो ये चेंज हो जाएगा। ये भी मैंने चेंज कराया था। उसके अलावा ये चिट बटन पैंतीस चालीस रुपये के मिल जाते हैं, तो ये भी मैंने सारे के सारे लगभग चेंज करा दीजिए। ये चेन लगी अलग से जो ख़राब हो चुकी थी, ये चेन लग गई। और इसके अलावा हमने ये बड़े वाले थे, ये मिले नहीं थे, बट ये भी सत्तर अस्सी रुपये के आसपास आ जाते हैं। तो ये सारा का सारा हमने सबसे पहले जो किया कि हम इसकी छत बनवा लें, क्योंकि अगर हम अंदर कुछ भी काम करेंगे बिना अंदर पानी जाए हुए अगर हमने कुछ भी बना लिया तो ये सारा का सारा ख़राब हो जाएगा। दूसरी चॉइस मेरी ये थी कि इसके अंदर मैं अकेला हूँ या दो बंदे हों तो दो बंदों की बैठने की जगह और पीछे लेटने की जगह हो जाए। और सबसे बड़ी बात ये थी कि अगर हम कहीं जा रहे हों तो कितनी ही बारिश आ जाए, कितनी ही मिट्टी हो जाए, तो अंदर कीचड़ नहीं होना चाहिए। तो उसी के लिए हमने क्या किया कि एक तो ऊपर से बंद हो गया और नीचे से क्या है कि चाहे बारिश आ भी जाए और हल्का फुल्का पानी अंदर आ भी जाए तो हमने नीचे से तो सारी कैप बंद करा दी है। ऊपर क्या हुआ है कि ये सारी चाहे नीचे बबल रैप कराया हो हमने, जिससे कि आवाज़ में भी थोड़ी सी कमी आ गई है, और ऊपर से हमने ये कारपेट बिछा लिया है, जिसकी वजह से क्या हो गया है कि ये कारपेट भी पानी के अंदर ख़राब नहीं होगी, मतलब पानी अंदर जाएगा नहीं और पानी के अंदर जाने से बदबू जो होती है वो भी नहीं होगी। क्योंकि देखो ये off roading, आउटडोर और ट्रैवलिंग के लिए गाड़ी है, तो पानी कहीं ना कहीं से जिप्सी में जाएगा। ये इसका आशीर्वाद है कि यहाँ से भी पानी आ सकता है, यहाँ से भी पानी आ सकता है, इधर कहीं से भी, कितना ही आप अच्छे से सील और बंद कर लो, पानी कहीं ना कहीं से आ ही जाएगा। अब है कि अब मुझे कहीं जाना भी है तो ये मैंने बताया जैसे कि बहुत अच्छी है कारपेट और बबल रैप कर दिया, जिससे कि अब गाड़ी जब चलती है तो नॉइज़ बहुत कम हो जाती है। इसके अलावा गाड़ी में पहले ये नहीं था मोबाइल चार्जर, जिसकी चाहे मैं वीडियो बना रहा हूँ, चाहे मैं कहीं रात को रुक रहा हूँ, यूज़ कर रहा हूँ, तो मैंने ये एक चार्जर पॉइंट अलग से लगाया है बारह वोल्ट का। पहले इसके अंदर नहीं था। मैं इसलिए बता रहा हूँ कि पहले नहीं था, कई लोगों ने पहले ही इसके अंदर लगा रखा हो, वो बात अलग है। इसके अलावा सबसे पहले छः फीट का बंदा इसके अंदर लेट सके, उसके लिए क्या कार्रवाई करी गई है उसको हम देख लेते हैं। यहाँ से ये खुल जाएगी, वो सभी को पता है। इधर से खोल देंगे, वो भी सभी को पता है। और यहाँ से ये खुल जाएगी, ये भी सभी को पता है। ये है मेन इसका। ध्यान से सब चीज़ों को खोलना चाहिए, क्योंकि नहीं तो चीज़ें ख़राब हो जाएंगी। तो यहाँ से हम चीज़ ये भी खोल लेते हैं। अरे बाबा, यही तो ख़राब करती हैं छोटी छोटी चीज़ें जो गाड़ी को ख़राब कर सकती हैं। अब हम यहाँ से इसको खोल देते हैं। तो एक दूसरा जो मेरा मेन ऑब्जेक्टिव था कि अगर मैं कहीं जा रहा हूँ तो मेरा जो भी सामान होगा, चाहे छोटा हो, देखो लक्षिता ने अपना एक हैंकी वहाँ पे छोड़ दिया है, चाहे छोटा सामान हो चाहे बड़ा सामान हो, मैं जब इसके अंदर बैठा हूँ, लेटा हूँ house on wheels की तरह, तो मेरा सामान सारा का सारा इसके अंदर होना चाहिए। तो ये बेड हमने बनवाया है पाँच बाय चार की लगभग इसकी विड्थ एंड लेंथ आ गई है। उसके अलावा जो सिटिंग अरेंजमेंट होती है रियर सीट्स की जिप्सी की, उसी सिटिंग अरेंजमेंट्स के जो पेंच होते हैं वहीं पे हमने इन पेंच को लगा दिया है। और जो बबल रैप और कारपेट के बाद इसकी लुक बहुत ही अच्छी आ गई है। बढ़िया, बहुत अच्छे हिंजेस के साथ आप लगभग सारा ही सामान वो सीट आगे करेंगे तो यहाँ भी देख सकते हो आप, लगभग सारा ही सामान एक या दो बंदों का जितना सामान इसके अंदर आ सकता है उतना सामान आप इसके अंदर लगा सकते हो, रख सकते हो। नीट एंड क्लीन रहेगा। और आप देख रहे हो कि पूरा अच्छे से कर्टेन है, अंदर से मैं बैठ के दिखाता हूँ तो कोई मुझे ऐसी प्रॉब्लम नहीं हो रही कि भाई सब जगह मुझे कम पड़ रही हो। ये आ गया। अब इसके बाद क्या करते हैं, अब इसमें बैठ जाते हैं। बैठने के लिए सबसे पहले आप इस ड्रॉर को खोलो, जूता एक नीचे है, वैसे आपकी मर्जी आप किस हिसाब से जाना चाहते हो, लेकिन सफाई तभी अच्छी होगी जब आप खुद सफाई को मैनेज करोगे। तो ये जूता हमने निकालो और इसके अंदर रख दो, ठीक है। दूसरा जूता भी रख दूं, वैसे तो नीचे छूट गया बट <laughs> मिट्टी बहुत है यार।
तो ये दोनों जूते हमने यहाँ रख दिए हैं। तो अब जूते यहाँ रखने के बाद देखो कितनी मिट्टी है। यही मिट्टी ऊपर अंदर तक ना आए आपके पास, इसलिए ये ड्रोर यहाँ पे रखा गया है। इसको आप कभी-कभी कालीन को साफ़ कर दो, पानी मारोगे तो ये साफ़ हो जाएगी। उसके बाद ये मैंने डब्बा जो है, जो आप कह लीजिए इसको स्टूल टाइप का है, इसको मैंने आगे तक किया है। तो आराम से आप छः फीट का बंदा बढ़िया से लेट सकता है। देख रहे हो, फुल लेंथ में लेटा हुआ, कोई परेशानी नहीं। चारों तरफ से गाड़ी खुली है। वैसे ही मज़ा बहुत आता है गाड़ी के अंदर बैठ के, अपना कुछ काम करना है, आप कोई भी काम कर सकते हो। जिम से अभी आए हैं, खाने के लिए तो कुछ भी नहीं है, लेकिन उम्मीद थी कुछ खाने को मिल जाए तो। लेकिन ऐसी जगह पे लेट के, सो के, बैठ के <laughs> मज़ा ही कुछ और है ना। देखो अब जंगली जानवर कुछ आएगा तो आ जाएगा, मेरा तो कुछ खाएगा नहीं। क्या पता जिम से आया हूँ मैं, मुझे तो अभी भूख लग रही है, मैं तो उसको ही पकड़ के खा जाऊँगा। ओहो सुंदर लग रहा है ना। तो ये है मेन ऑब्जेक्टिव, गाड़ी को कहीं भी किधर भी लेके जाओ और इस तरह से आराम से सो जाओ, ठीक है। अब जो आगे मैंने ये किया है, ये थोड़ी सी जल्दबाजी में गलती हो गई है, लेकिन फिर भी ठीक है। उत्तरी ये देखो अंदर पानी चला गया है। ये गया था तीन दिन पहले, तो उसका ये पानी अंदर जाने का जो था वो यहाँ से जा रहा था, ये पानी तो यहाँ से पानी अंदर गया था। क्या था, नया मैंने लगाया है और ये सुई जो है, सिलाई जो है मोटी वाली सुई से हुई है, जिसकी वजह से क्या है, यहाँ पानी जो इकट्ठा हो रहा था वो यहाँ से नीचे आते हुए इसके ऊपर गिर रहा था। अब जब इसके ऊपर गिर रहा था तो ऊपर से तो मैंने साफ़ कर दिया, लेकिन ये यहाँ इसके बैक साइड में नीचे की तरफ रह गया। और ये क्या है, ये एक शाटी हमने बनाई है। वैसे तो बैठने का सिस्टम भी था इसके अंदर कि आप फेस इधर करके बैठ जाओ जब थक जाओगे तो, क्योंकि वैसे तो इसमें आप बैठ नहीं सकते। और उसके अलावा आ बट मुझे लगा कि यार इतनी इतनी off roading वाली गाड़ी में अगर कोई इस तरह से बैठेगा तो ये सीट तो फट ही जाएगी। और इसके अलावा ये था यहाँ पे, तो इसके अंदर सामान आ जाएगा। सामान आने के बाद इसको आप ऐसे कर दो, सामान आपका पैक हो गया इसके अंदर। अब आप यहाँ पे लेट जाओ। तो यही था सारा सिस्टम इसमें बैठने के लिए, लेटने के लिए। अब यही है कि सीट है वो यहाँ पर आनी चाहिए कि नहीं आनी चाहिए, डिपेंड करता है। अगर ये कंडक्टर सीट भी आ जाए यहाँ पे तो फिर भी आप देख रहे हो यहाँ से यहाँ तक पाँच फीट है। और गाड़ी अगर बंद कर लो तो बंद करने के बाद भी अप्रोक्सीमेटली आपको आधा फीट की जगह वहाँ मिलती है टायर के पास में। और अगर पैर पैर को आप डायगोनली ऐसा कर लो तो आराम से छः फीट का जो बंदा है वो लेट सकता है। और यार अगर आप trip पे जा रहे हो, घूमने जा रहे हो, तो थोड़ा मोड़ा फोल्ड करने की आपके अंदर पावर भी होनी चाहिए, इतना तो एडजस्ट आपको करना पड़ेगा। अब आप ऐसी जगह पे जाओ है ना, ऐसी जगह पे। और आपका मन कर जाए कि चलो चाय बाहर बना लेते हैं, तो उसके लिए हमने ये छोटी सी ट्रे, पेंट्री कह लीजिए आप, ये हमने सेट कर दिया। इसको चारों तरफ घुमा लो, है ना, बढ़िया होगी ना, या मस्त होगी। यहाँ बोतल आ जाएंगे, मैगी, पानी, जो भी आपने रखना है, सिलेंडर रखना है, वो एक छोटा सा सिलेंडर और कुछ ओवन, बर्तन, चम्मच, नैपकिन, कुछ भी रख सकते हो, जो मर्जी हो आपको वो रख लो। इसमें बनाने के बाद आपको चाय सर्व करनी है तो ये एक्स्ट्रा ट्रे बना दी है। यूटिलिटी आइटम्स हैं, है ना, एक इधर बनी है, एक आपकी थोड़ी टाइट हो गई। ये सब चीज़ें अभी धीरे धीरे एडजस्ट हो जाएंगी। ये आपकी यहाँ पर भी एक इधर बन गई है। अब आप इसको बंद कर दो। इसके बाद आप यहाँ आराम से बैठो, एंजॉय करो। यह जो मौसम है जिसके लिए गाड़ी बनाई है हमने, उसको आप एंजॉय करो, थोड़ा घूम के आओ, पैदल आ जाओ, नहीं बैठे हो पे सो जाओ। काम करने में भी बहुत मज़ा आएगा, ऐसी बात नहीं है, ऐसी बात नहीं है कि आप काम नहीं कर सकते हो। अगर रिलैक्स होके काम करना हो तो मुझे तो बहुत अच्छा लगता है house on wheels टाइप का। यहाँ आराम से बैठे रहो, काम कर लो। हाँ, जो मैंने पानी का बताया था, तो पानी का सिस्टम है जो लीक हो रहा था, तो इसमें दो तीन चीज़ें हैं। या तो मिट्टी होने से धीरे धीरे ये बंद हो जाएगा, नहीं हुआ। उसके अलावा कोशिश ये थी कि इसमें मोम लगा लो थोड़ा सा घिस के, वो भी नहीं हुआ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने ये सिलिकॉन ट्यूब आती है, और सिलिकॉन ट्यूब लगाने के बाद अभी पिछले दो दिन से बारिश हो रही है, तो इसमें बारिश की एक बूंद भी अंदर नहीं आई है। वो जो है वो पहले की है, बाकी बारिश की कोई भी बूंद इसके अंदर नहीं आई। और हमने कोशिश करी है कई जगह पे जहाँ कॉटन और थोड़ा सा है ना हल्की फुल्की रुई या बची हुई सीट का पार्ट है वो डाल दें, जिससे कि नॉइज़ थोड़ी सी और कम हो जाए, है ना। तो ये नॉइज़ भी हमारी इस वजह से काफ़ी कम हो गई है गाड़ी में, पहले नॉइज़ बहुत ज़्यादा थी। अब जो घड़ घड़ धड़ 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 की आवाज़ है वो कम। तो भाई मुझे तो अच्छा लग रहा है, आपको पता नहीं कैसा लग रहा होगा, बट इस गाड़ी को चॉइस करने के पीछे मेन ऑब्जेक्टिव ही यही था कि इस गाड़ी को हम पसंद करते हैं, मैं पसंद करता हूँ और बहुत सारे लोग जिप्सी को पसंद करते हैं और चाहते हैं कि इसी गाड़ी में आप कहीं जाइए। और ये छोटी-छोटी चीज़ें होनी चाहिए। और गाड़ी में कहीं भी मैंने जो भी काम कराया है उसमें कोशिश करी है कि गाड़ी की जो बॉडी पार्ट्स है या कहीं पे कटिंग होती हो तो वो कटिंग से बचाव किया है। पेंच के ऊपर हमने ये सारे के सारे काम किए हैं। कुछ ज़्यादा हाई तोबा का काम नहीं करना क्योंकि गाड़ी को संभाल के रखना है, काम आएगी। सत्रह मॉडल है, बत्तीस थर्टी टू ईयर तक तो चलेगी, मतलब थर्टी टू तक तो चलेगी ही चलेगी, उसके बाद देखते हैं क्या करना है इसका। लेकिन हाँ, आपको अगर गाड़ी पसंद आई हो, आपको वीडियो अगर पसंद आया हो तो चैनल सब्सक्राइब करिए। और अभी तो एक छोटी सी ट्रिप हम मारेंगे एक दो दिन के अंदर, लेकिन बहुत सारी अच्छी अच्छी ट्रिप इस चैनल के अंदर आने वाली हैं, तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करिए और क्या सजेस्ट करिए, कमेंट करिए क्या क्या हम चीज़ इसके अंदर लगा सकते हैं। देखिए लगाने को बहुत कुछ है, लेकिन पैसा भी तो होना चाहिए। तो धीरे धीरे जो यूटिलिटी आइटम्स हैं वही हम इसके अंदर लगाएंगे, ज़्यादा तामझाम नहीं करेंगे। चलिए वीडियो देखते रहिए। Thank you very much, bye bye.